तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope you will happy. आज हम डिस्कस करने वाले हैं फ्यूचर टेंस का एक टॉपिक। आपको मैंने पिछले वीडियो में बताया है कि फ्यूचर टेंस के कितने पार्ट होते हैं। फ्यूचर टेंस के चार पार्ट होते हैं। पहला होता है फ्यूचर सिंपल टेंस, ठीक है, दूसरा होता है कंटिन्यूअस टेंस, तीसरा होता है हमारा परफेक्ट टेंस और चौथा होता है परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, ठीक है। मैंने आपको ये सब पिछले वीडियोस में बता के रखा हुआ है। अगर आप लोगों ने वह वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डली हुई है और आप वहां जा कर के देख सकते हैं। पूरा मैं इंग्लिश ग्रामर का चैप्टर वाइज वहां पे बताते जा रहा हूं, आप लोग सारे वीडियो फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो आज हम बात करते हैं फ्यूचर टेंस के परफेक्ट के बारे में, फ्यूचर perfect tense के बारे में। इसका थर्ड टॉपिक है, सभी टेंस के चार पार्ट होते हैं, तो ये तीसरे नंबर का पार्ट है हमारा फ्यूचर perfect tense, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
Hello friends, have a nice day. You have to watch my YouTube channel Study with Arju. Please like, share and subscribe my channel and press the bell icon.
Tense के बारे में अगर मैं एक बात बताना चाहूँगा, अगर आपने ये टेंस इंट्रोडक्शन वाला चार्ट के बारे में नहीं पढ़ा है, इससे क्या है आपका बारह टेंस का बेस क्लियर हो जाएगा। इसके बारे में मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा। जैसे परफेक्ट कोई भी आ जाए उसकी पहचान होती है चुका, ठीक है, और यहाँ फ्यूचर है तो फ्यूचर की पहचान होगी होगा। तो पहचान क्या बन के आई हमारी, चुका होगा। क्या बन कर के आई हमारी पहचान, चुका होगा, ठीक। आप लोगों को ऐसा समझ में आ रहा है, इससे हम पहचान निकाल सकते हैं। तो ये मैंने बहुत अच्छे से बना करके रखा हुआ है। यहाँ पे मैंने वर्ब की फॉर्म भी बता के रखा हुआ है। हमेशा याद रखो परफेक्ट जब भी आए वहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है, ठीक है। तो ये आप जरूर देखें ये वाला वीडियो, आपको लिंक इसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। आज मैं बात करता हूँ कि यहाँ पर दो जो फ्यूचर है, यहाँ पर हमारे को दो हेल्पिंग वर्ब देखने मिलती है। देखो आपको बता देता हूँ, साल और विल नाम की दो हेल्पिंग वर्ब ऐसी रहती हैं जो परमानेंट यहाँ पर रहती हैं। अगर फ्यूचर आ रहा है हमारा, क्या मैंने बोला फ्यूचर, ठीक है, तो याद रखो कि साल और विल हेल्पिंग वर्ब जरूर रहेगी, ठीक है। अब मैं ये कहानी सुनाता हूँ, मैं हर वीडियो में यहाँ कहानी बताते जा रहा हूँ छोटी वाली, कि अगर आपको मान लीजिए दो आदमी आपने अपनी दुकान में परमानेंट रखे हैं, ठीक है, वो आपकी दुकान में आपकी एक मेडिकल है, आपने वहाँ पे उसको परमानेंट रखा हुआ है, ठीक है। अगर आपको उन दोनों व्यक्तियों के अलावा, वो तो आपको सिर्फ मेडिकल का ही काम करके देंगे, ठीक है। अगर आपको एक फर्नीचर का बनवाना है वहाँ पर, तो आप फर्नीचर वाले मिस्त्री को बुलवाओगे। अगर आपको टाइल्स लगवाना है तो आप किस मिस्त्री को बुलाओगे, टाइल्स वाले को। अब फर्नीचर वाला तो टाइल्स लगाने से रहा, ठीक है। तो हमने कंटिन्यूअस में देखा था कि उसको बी नाम के एक एक्स्ट्रा आदमी की जरूरत पड़ रही थी, तो ये दो आदमी तो कंटिन्यू रहेंगे ही, ठीक है। क्या क्या, साल और विल नाम के दो आदमी यहाँ पे हमेशा रहेंगे, ठीक है। ये साल और विल नाम के दो आदमी हमेशा ही रहेंगे इसके पास फ्यूचर टेंस में। लेकिन जब उसको एक्स्ट्रा आदमी की जरूरत पड़ेगी तो हमने कंटिन्यूअस में देखा था कि उनने बी नाम के व्यक्ति को बुलाया था, यानी मान लीजिए कि अगर उसको फर्नीचर वाले की जरूरत पड़ेगी तो उनने बी नाम के व्यक्ति को बुलाया होगा। अब हमारे को मान लीजिए टाइल्स वाले व्यक्ति की जरूरत पड़ी, मान लो हेव नाम के व्यक्ति की, कौन से, हेव नाम के व्यक्ति की, ठीक है। तो हम किसको बुलाएंगे यहाँ पे, हेव नाम के व्यक्ति को। तो इन दोनों के साथ मिलकर के क्या कौन काम करेगा, हेव नाम का व्यक्ति।
ठीक है। तो क्या हो जाती है इसकी जब भी पहचान देखना कि साल है और विल है लगता है इस टेंस की हेल्पिंग वर्ब, ठीक है। मैंने आपको ये भी बताया हूँ कि कोई भी टेंस हो, मान लीजिए अगर से कोई भी टेंस होता है तो उसका स्ट्रक्चर कैसा बनता है, सब्जेक्ट, ठीक है, फिर आएगा हेल्पिंग वर्ब, फिर आती है वर्ब हमारी, और फिर आता है हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है। इनके बिना हमारा सेंटेंस स्ट्रक्चर बन ही नहीं सकता। तो हेल्पिंग वर्ब में यहाँ पे साल और विल का यूज़ किया गया है, ठीक है, आप लोग देख पा रहे होंगे। अब हम बात करते हैं इसकी पहचान के बारे में, रिकॉग्नाइजेशन, ठीक है, यानी पहचान। हम इस टेंस की पहचान कैसे करेंगे ये देखेंगे। जब भी देखो टेंसों की पहचान कैसे कर पाते हैं हम, लास्ट के शब्दों को देखते हैं। जैसे यहाँ पर देखो, चुकेगा, चुकेगी, चुकेंगे, चुकूंगा आदि शब्द आते हैं, और इनके साथ कुछ एक्स्ट्रा शब्द भी आते हैं, जैसे चुका होगा, चुके होंगे, चुकी होगी, इस टाइप से, ठीक है। और यहाँ पे एक रूल और बताया गया है कि हेल्पिंग वर्ब जो है, अभी मैंने आपको बताया कि विल है और साल है आती है। अब यहाँ पे हमको ये देखना पड़ेगा कि साल है और will have will have का यूज़ कहाँ किया जाता है। देखो मैंने क्या बोला कि साल हैव, ठीक है, और क्या बोला एक मैंने will have, क्या बोल रहा हूँ एक मैं will have, इनका यूज़ कहाँ कहाँ किया जाएगा अपने को पता करना पड़ेगा। तो याद रखें साल हैव का यूज़ सिर्फ आई और वी के साथ होगा, और आई और वी दो ऐसे सब्जेक्ट हैं जिनके साथ केवल और केवल साल हेल्पिंग वर्ब का यूज़ होता है, और बाकी जो भी सब्जेक्ट आएंगे उनके साथ काय का यूज़ होगा, अदर सब्जेक्ट के साथ में विल का यूज़। समझ में आ रहा है आप लोगों को कि साल हैव का यूज़ आई और वी के साथ में होगा और विल हैव का यूज़ काय के साथ में होगा, अदर सब्जेक्ट के साथ में, अदर सब्जेक्ट के साथ में। आप लोग समझ पाएंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो आप लोगों को समझ में आया होगा कि साल हैव का यूज़ और विल हैव का यूज़ कहाँ करना है। साल हैव का यूज़ करना है आई और वी के साथ में, और विल हैव का यूज़ करना है अदर सब्जेक्ट के साथ में, कोई भी सब्जेक्ट आ जाए, जैसे you we दे। हम देखते हैं सब फ्यूचर परफेक्ट टेंस का अफर्मेटिव सेंटेंस स्ट्रक्चर। तो कोई भी मैंने बताया कि हिंदी टू इंग्लिश, मैंने बोला हिंदी से अगर हमारे को इंग्लिश सीखना है स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग ही हम सीख पाएंगे, ठीक है। तो हम देखते हैं इसका सेंटेंस स्ट्रक्चर क्या जाएगा, subject plus shall oblique will. मैंने बताया हूँ कि साल विल तो इन्हें खरीद के रखा है, अब इसको हेव नाम के हेल्पिंग वर्ब की जरूरत पड़ रही तो ये उसको बुला करके ला रहा है। और अब भी मैंने आपको बताया था कि परफेक्ट किसी का भी आए, प्रेजेंट का, पास्ट का या फ्यूचर का, उसके साथ वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज होती है, थर्ड फॉर्म, ठीक है, और अंत में ऑब्जेक्ट रहता है, ठीक। जैसे मैंने आपको अभी यहाँ पर बताया हूँ, देख सकते हैं कि subject plus helping verb plus verb plus object, इससे बनता है हमारा स्ट्रक्चर, ठीक। तो आप लोगों को स्ट्रक्चर समझ में आया होगा। आप लोगों को चाहे तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, या चाहे तो आपको मैंने यहाँ पर पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया है, फ्री में है पीडीएफ, आप टेलीग्राम ग्रुप से भी ज्वाइन कर सकते हैं, पीडीएफ ले सकते हैं, या फिर यहाँ से डायरेक्ट भी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो हम देखते हैं कि इसके एग्जाम्पल्स। हाँ, हाई लेवल इंग्लिश ग्रामर में एग्जाम्पल को ई एक्स नहीं लिखा जाता है, ई जी लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है, ई जी, ठीक।
देखते हैं एग्ज़ाम्पल इसके। वे जा चुके होंगे। लास्ट में क्या आया? होंगे, चुके होंगे। तो मैंने आपको बताया था चुका होगी, चुके होंगे, ये सब काय में आते हैं फ्यूचर परफेक्ट में। तो हमारे को पता चल गया ये पहचान का की फ्यूचर परफेक्ट की। और सब्जेक्ट क्या यहाँ पे? वे। तो वे को इंग्लिश में बोलते हैं दे। दे के साथ में कौन सा होगा? विल होगा, क्योंकि आई और वी के साथ में बस साल का यूज़ होता है। ठीक है? और यहाँ पे क्या लग जाएगी? हेल्पिंग वर्ब will have और वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी गॉन, गो वेंट गॉन, तीन फॉर्म बनती है तो थर्ड फॉर्म आई। ठीक है? दूसरा एग्ज़ाम्पल है, वह खा चुका होगा। अब कुछ भी खा चुका होगा, मान लीजिए मैंगो खा चुका होगा, कुछ भी। तो हम क्या बनाएँगे? He will have eaten, he will have eaten. यहाँ मस्कुलाइन जेंडर की बात कर रहे हैं, यानी वह यानी एक पुल्लिंग है, तो पुल्लिंग के साथ में यूज करते हैं ही का, और स्त्रीलिंग आता है तो उसके साथ में यूज करते हैं सी नाम की प्रोनाउन का। काय का यूज करते हैं? सी प्रोनाउन का। ठीक, अब बात कर लेते हैं, ये तो समझ में आ गया, विल है तो हेल्पिंग वर्ब है, it eight eaten, तीन फॉर्म होती है। सीता गाना गा चुकी होगी, सीता सब्जेक्ट हो गया, विल है हेल्पिंग वर्ब हो गई, संग आ सॉन्ग, सॉन्ग हो गया ऑब्जेक्ट, और संग हो गया गाना गाना। ठीक है, यहाँ गाने को बोलते हैं, जो वर्ब है यहाँ पर गाना गाना, तो वो क्या है हमारी संग, सिंग संग संग। ठीक है, इस टाइप से आता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग, हम देखते हैं फ्यूचर परफेक्ट का नेगेटिव सेंटेंसेस। क्या देख रहे हैं हम? नेगेटिव सेंटेंसेस। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Subject plus shall oblique will plus not plus have plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। हमने इसके पहले वाले भी टेंस में देखा था कि साल विल के बाद में नॉट आ रहा था और वहाँ पे कंटिन्यूस जो टेंस था उसमें हेल्पिंग वर्ब बनी थी बी। कौन सी बनी थी? बी। तो यहाँ पर बी था हैव की जगह में और बाकी सब सेम था। ठीक है, और यहाँ पर आपकी फोर्थ फॉर्म थी। तो यहाँ पे भी वैसे ही हो जाएगा, साल विल के बाद में नॉट आ जाएगा और हैव रहेगा और वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अगर आपको बारह टेंस पूरे बनते होंगे तो आपको जल्दी जल्दी समझ में आएगा। ठीक, अब इसके कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। वे नहीं जा चुके होंगे, हमने देखा था वे जा चुके होंगे के लिए, देखो अब भी देखा था वे जा चुके होंगे के लिए क्या बन रहा था, we they will have gone. तो यहाँ पे विल के बाद में लगा दो नॉट और have gone जैसे का वैसा, तो क्या बनेगा, they will not have gone, they will not have gone. ठीक, अब आगे बढ़ते हैं, गणेश नहीं रोया होगा, रोना को बोलते हैं वेपिंग। ठीक है, तो Ganesh will not have wept. ठीक है, क्या बना, Ganesh will not wept, have लग के। ठीक है, देखो सचिन नहीं आया होगा, सचिन सब्जेक्ट हो गया यहाँ पर, नहीं हो गया, नहीं के लिए आएगा नॉट, और आना हो गया यहाँ पे वर्ब हमारा कम। ठीक है, और will have लगेगा हमारी यहाँ पे पहचान। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, Sachin will not have come, Sachin will have not come. ठीक, अब आगे बात करते हैं फ्यूचर परफेक्ट के इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस के बारे में। तो यहाँ पे मैंने बता दिया हूँ कि इंट्रोगेटिव वर्ड, तो इंट्रोगेटिव वर्ड मैंने वीडियो में बता दिया हूँ इंट्रोडक्शन वाले में कि जो भी डब्ल्यू एच वर्ड आते हैं, what, where, when, who, When, how much, how many, E सब ये क्या होते हैं? डब्ल्यू एच वर्ड, ठीक है। तो डब्ल्यू एच वर्ड आएंगे यहाँ पे, इंटरोगेटिव वर्ड, उसके बाद में शाल विल सामने जाता है helping verb plus subject plus have plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, और लास्ट में लगा देना है क्वेश्चन मार्क, क्योंकि क्वेश्चन मार्क लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो लास्ट में क्या लगाना है? इंटीग्रेशन मार्क, ठीक है। तो interrogative word plus shall will plus subject plus have plus verb की third form plus object plus question mark, ठीक। अब आगे हम बात करते हैं इसके कुछ, मैंने बता दिया, इधर देखो यहाँ पर पूरे लिखे हुए हैं, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लो या पीडीएफ में मैं आपको दे दूंगा। वाट यानी होता है वेन यानी कब, हाउ यानी कैसे, विच यानी कौन सा, हुज यानी किसका, ईटीसी सब आप पढ़ लेना, ठीक है। आपको मैं बताता हूँ इसके कुछ एग्जाम्पल। वह क्या कर चुका होगा, what will have done, ठीक, लास्ट में क्वेश्चन मार्क। तुम सोमवार को कहाँ जा चुके होंगे। अब हम किसी को बताएंगे कि भैया वे सोमवार को कहाँ जा चुके होंगे या तुम सोमवार को कहाँ जा चुके होंगे, तो क्या बनेगा? वेयर, कहाँ जाने के लिए बोलते हैं, देखो मैंने अभी बताया हूँ कहाँ को क्या बोलते हैं, वेयर। इधर देखो ये दिख रहा है, कहाँ को बोलते हैं वेयर, ठीक। तो वेयर will, will आ गई हेल्पिंग वर्ब सामने, तुमको बोलते हैं यू, ठीक है, और लग गई हेल्पिंग वर्ब हैव, तो where will you have gone on Monday, ठीक, समझ में आया? Where will you have gone on Monday, ठीक। अब देखो मैंने यहाँ पे आपको कुछ एक्सरसाइज एग्जांपल्स दिया हुआ है, आपको इसको कर करके बताना है मुझे कमेंट बॉक्स में या टेलीग्राम ग्रुप में, ठीक है। तो आज के लिए काफ़ी है, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस के वीडियो में। Bye bye, take care.